नमस्कार। महाराष्ट्र की आघाड़ी गैंग को राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari से होशियारी करना काफी महंगा पड़ गया है। आपको याद ही होगा कि शिवसेना के उखाड़ दिया वाले पत्रकार ने किस तरह से राज्यपाल कोश्यारी पर सामना में तंज कसकर मजाक उड़ाया था और एक संवैधानिक पद पर बैठे राज्यपाल को शिवसेना ने BJP का एजेंट तक बता दिया था। लेकिन शायद Sanjay Raut भूल गए थे कि भविष्य में NCP, Congress, शिवसेना को महाराष्ट्र में सरकार चलाने के लिए राज्यपाल कोश्यारी की आवश्यकता पड़ेगी। दरअसल उद्धव सरकार महाराष्ट्र में 160 से 170 विधायक उनके समर्थन में होने का दावा कर अपनी मर्जी से महाराष्ट्र में कानून कायदों में बदलाव कर मनमानी चला रही है। लेकिन फरवरी 2021 में Congress के विधायक नाना पटोले द्वारा विधानसभा अध्यक्ष के पद से इस्तीफा देने के बाद नया विधानसभा स्पीकर चुनने की गुत्थी को सुलझाने में आघाड़ी गैंग नाकामयाब रही। पिछले 10 महीनों से खाली पड़े विधानसभा अध्यक्ष के पद को भरने में कई तरह की अड़चने महाविकास आघाड़ी गठबंधन के सामने आई। NCP, Congress, शिवसेना तीनों पार्टियों में अध्यक्ष पद के लिए किसी एक व्यक्ति के नाम पर सहमति नहीं हो पाई। 10 महीनों की कड़ी मशक्कत के बाद पूर्व मुख्यमंत्री और Congress नेता अशोक चव्हाण के नाम पर तीनों पार्टियों में सहमति बनी, लेकिन महाविकास आघाड़ी गठबंधन को उनके ही 160 समर्थन वाले विधायकों पर भरोसा नहीं रहा, जिसके कारण गुप्त मतदान को बंद कर ध्वनि मत से विधानसभा स्पीकर चुनने के नियम को पारित किया गया, ताकि NCP, Congress, शिवसेना उनके विधायकों से जोर जबरदस्ती कर अशोक चव्हाण के नाम पर मतदान करवा ले और महाविकास आघाड़ी गठबंधन का विधानसभा स्पीकर बन जाए, ताकि महाराष्ट्र में खूब लूट खसोट मचाने में कोई तरह की अड़चन न आए। लेकिन यहां पर उखाड़ दिया वाले पत्रकार Sanjay Raut भूल गए थे कि विधानसभा में किसी नियम को बदलने पर या नया नियम लागू करने पर राज्यपाल की अनुमति की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे में Sanjay Raut ने राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari का पूर्व में खूब मजाक उड़ाया था, तो अब बदला लेने की बारी कोश्यारी की थी। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए कोश्यारी ने शिवसेना की उस होशियारी को तगड़ा झटका दिया और महाराष्ट्र विधानसभा में महाविकास आघाड़ी गठबंधन द्वारा पारित गुप्त मतदान को बंद कर ध्वनि मत से विधानसभा स्पीकर चुनने वाले विधेयक को कोश्यारी ने अनुमति ही नहीं दी, जिससे आघाड़ी गैंग को बहुत बड़ा झटका लगा। दरअसल विधानसभा से कोई विधेयक पारित होता है या कोई विधेयक में बदलाव किया जाता है तो उसको लागू करने के लिए राज्यपाल से मंजूरी लेने की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे में 26 दिसंबर को महाराष्ट्र के महाविकास आघाड़ी गठबंधन से तीन नेता मुख्यमंत्री uddhav thackeray की चिट्ठी लेकर राज्यपाल के पास पहुंचते हैं, लेकिन राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने इस नियम में बदलाव के लिए जिन नियम और शर्तों की आवश्यकता होती है उनकी विस्तृत जानकारी हासिल करने के लिए लंबा समय मांग लिया। लेकिन विधानसभा स्पीकर चुनने के लिए महाविकास आघाड़ी गठबंधन के पास सिर्फ 28 दिसंबर तक का ही समय था।
ऐसे में राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari की तरफ से इस विधेयक को मंजूरी नहीं दी गई, जिससे विधानसभा अध्यक्ष का पद लटका ही रह गया। हालांकि पूर्व में भी कई बार राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray को पत्र लिख करके विधानसभा अध्यक्ष चुनने के लिए आग्रह किया था, लेकिन महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने 160 से 170 विधायकों का समर्थन होने के घमंड में राज्यपाल कोश्यारी की बात पर गौर नहीं किया, जिसके परिणाम स्वरूप महाविकास अघाड़ी गठबंधन विधानसभा अध्यक्ष चुनने में असफल रहा और इससे महाराष्ट्र के साथ साथ पूरे देश में उद्धव सरकार की खूब किरकिरी हुई। आज अंतिम दिन 28 दिसंबर तक महाराष्ट्र विधानसभा स्पीकर के चुनाव ध्वनि मत से नहीं हुए और उद्धव सरकार ने गुप्त मतदान के जरिए करवाए नहीं, क्योंकि शायद uddhav thackeray को उनकी हार नजर आ रही हो। NCP, Congress और शिवसेना तीनों पार्टियों के विधायकों में काफी ज्यादा बगावत पिछले दिनों से देखी जा रही है, जिसके कारण उद्धव सरकार को गुप्त मतदान में हार का डर सता रहा है और यही कारण रहा कि गुप्त मतदान के जरिए विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव नहीं किया गया। ऐसे में महाराष्ट्र के राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने जैसे को तैसा कहावत पर आधारित करारा जवाब शिवसेना को दिया है, जिसके बाद उखाड़ दिया वाले पत्रकार Sanjay Raut बौखला गए हैं और राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari पर BJP के दबाव में काम करने का आरोप लगाने लगे हैं। लेकिन सच्चाई इससे कुछ हटकर है। राज्यपाल कोश्यारी ने मुख्यमंत्री uddhav thackeray की चिट्ठी मिलने के बाद इस विधेयक में संशोधन की विस्तृत जानकारी हासिल करने के लिए समय मांगा था। अघाड़ी गैंग ने दो दिन पहले 26 दिसंबर को ही मुख्यमंत्री uddhav thackeray का पत्र राज्यपाल कोश्यारी को सौंपा था, जिसके कारण राज्यपाल को इसके अध्ययन में ज्यादा वक्त नहीं मिला। कारण स्वरूप इस विधेयक को अंतिम रूप देने में देरी हो गई। एक बार फिर से NCP, Congress, शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन वाली उद्धव सरकार और राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari के बीच में तनातनी बढ़ गई है, जिसके परिणाम स्वरूप uddhav thackeray के विधानसभा अध्यक्ष पद को लेकर हाथ खाली रह गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए अगले साल ही अब चुनाव होंगे। ऐसे में अध्यक्ष पद खाली ही रहने की उम्मीद है। अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर NCP, Congress, शिवसेना के विधायकों में पड़ी आपसी फूट खुलकर के सामने आ चुकी है कि किस तरह से तीनों पार्टियों के विधायक हैं वो बगावत कर सकते हैं। अघाड़ी गैंग को इसका अंदेशा पहले से लग चुका है, जिसके कारण अघाड़ी गैंग के निर्माताओं ने गुप्त मतदान करवाने से दूरी बना ली। कोश्यारी से होशियारी करना शिवसेना को काफी भारी पड़ा है और इससे उद्धव सरकार की सारी पोल पट्टी खुलकर के सामने आ चुकी है कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन का पतन कभी भी हो सकता है, क्योंकि तीनों ही पार्टियों के विधायक अब किसी भी वक्त बगावत इनसे कर सकते हैं। महाविकास अघाड़ी गठबंधन और राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari के बीच में पहले भी कई तरह की तनातनी सामने आ चुकी है, लेकिन Sanjay Raut ने कई तरह के तंज कोश्यारी पर कस करके उनका खूब मजाक उड़ाया था।
एक संवैधानिक पद पर बैठे राज्यपाल का इस तरह से मजाक उड़ाना कोश्यारी ने उस टाइम तो बर्दाश्त कर लिया, लेकिन जब कोश्यारी साहब का वक्त आया तो उन्होंने करारा जवाब शिवसेना को दिया, uddhav thackeray को दिया। लेकिन राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari द्वारा ध्वनि मत वाले विधेयक को पास नहीं करने से इतना तो साफ हो चुका है कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन के निर्माताओं को अपने ही विधायकों पर भरोसा नहीं है। NCP, Congress, Shiv sena तीनों पार्टियों के विधायकों में पक्का जो बगावत मौजूद है और उसी का डर NCP वाले विधायकों का डर है वो NCP सुप्रीमो शरद पवार को सता रहा है। शिवसेना के विधायकों में जो हिंदुत्व के मुद्दे को लेकर के बगावत हो सकती है उसका डर शिवसेना प्रमुख uddhav thackeray को सता रहा है। और तीसरा, Congress के विधायकों में तो पहले से ही बगावत मौजूद है, आपसी फूट पड़ी हुई है इनके नेताओं में, और उसका डर सोनिया माता को सता रहा है। और उसी का परिणाम रहा कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने गुप्त मतदान करवाने की बजाय ध्वनि मत का विधेयक पारित किया ताकि उनके विधायकों पर दबाव बना करके जो एक तरह से विधानसभा स्पीकर के लिए चुनाव है वो करवाया जा सके और अब महाविकास अघाड़ी गठबंधन के सदस्य अशोक चव्हाण को ही जिताया जा सके। कुल मिलाकर के महाविकास अघाड़ी गठबंधन में यदि गुप्त मतदान से विधानसभा स्पीकर का चुनाव होता है तो क्या महाविकास अघाड़ी गठबंधन उसमें जीत दर्ज कर पाएगा? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही Video को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले बड़े अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।